नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल Automation Hub Sarthak में आप लोगों का स्वागत है। और कुछ लोगों का कंप्लेन आ रहा था कि मैं इंग्लिश वीडियोस ज़्यादा बना लेता हूँ, हिंदी छोड़ देता हूँ, तो मैं वो होता है एक्चुअली यार, एक बार एक बना लो फिर हिंदी में पूरा बनाने में थोड़ा मेहनत भी लगता है, आलस भी आता है। चलिए, तो मैं अब से ये डिसाइड किया हूँ कि जो वीडियो मैं सुबह इंग्लिश में डालूंगा उसको शाम को मैं हिंदी में डालूंगा, ऐसे करूँगा, नहीं तो एक लैंग्वेज में आगे बढ़ता रहता हूँ तो अपनी मातृभाषा पीछे रह जाती है। उसके लिए माफ़ी चाहूँगा गाइस। लेकिन अभी, अभी मेरे आने वाले कुछ पाँच छः वीडियोस तो ऐसे होंगे कि सेम टॉपिक पे हिंदी और इंग्लिश दोनों बराबरी में हो। तो चलिए, TestNG का हमने कुछ बाकी है तो उसको कर लेते हैं। तो आज हम करेंगे BeforeMethod, at the rate test and AfterMethod annotations में TestNG कैसे इन पर्टिकुलर एनोटेशंस के साथ कैसे अलग बिहेव करती है। तो चलिए शुरू करते हैं। मेरा जो प्रोजेक्ट है उस पर मैं एक नए, नया पैकेज बना देता हूँ। नहीं, नया पैकेज क्यों, ऑलरेडी पैकेज बना के रखा है, TestNG learning YouTube channel. But ये क्या है ना कि इंग्लिश में है, कोई नहीं ये क्लास बनाते हैं, उसको थोड़ा हिंदी लिख लेते हैं। तो Hindi underscore BeforeMethod test and AfterMethod, ऐसे मैं कुछ भी uh, ऐसे ही बना रहा हूँ ताकि हिंदी मैं इसलिए लिख रहा हूँ ताकि मेरे को बाद में याद रहे। BeforeMethod Test और AfterMethod ऐसे लिख रहा हूँ तो मुझे थोड़ा याद रहेगा। तो इसको मैं थोड़ा अंडरस्कोर दे देता हूँ, ठीक है, मैं बना लिया। मैंने आपको पिछले वाले हिंदी वीडियोस में काफ़ी सारे एनोटेशंस के बारे में बताया था कि क्या यूज़ कर सकते हैं क्या नहीं। इसमें मैं बताऊंगा कि BeforeMethod, AfterMethod और इसमें क्या क्या कैसे कैसे अलग अलग काम करता है। तो चलिए पहले मैं एक BeforeMethod बना लेता हूँ, ठीक है, और इधर लिखता हूँ public void let's say user registration, suppose एक मेथड बना लिया मैंने, ठीक है, और इधर लिख लिया यूज़र is getting registered, ठीक है, ये मैंने बना लिया। अभी मैं एक एट द रेट टेस्ट बनाता हूँ, ठीक है, पब्लिक वॉइड यूज़र लॉगिन, ठीक है, user is able to log in, ठीक है। अभी मैं AfterMethod बना रहा हूं, पब्लिक वॉइड यूजर लॉग आउट, User is able to log out. ठीक है, देखिए यहाँ पर मैंने बिफोर टेस्ट वगैरह कुछ भी नहीं यूज़ किया है। इतने सारे एनोटेशंस हैं TestNG में, before test, before class, before suite, मैं कुछ भी नहीं बना रहा, मैं BeforeMethod और AfterMethod बना रहा हूँ। देखिए ये बहुत ही सिंपल सा, इसमें कुछ ज़्यादा है नहीं, तो मैं अभी इसको रन करने की कोशिश कर रहा हूँ, run as TestNG test, क्योंकि एक टेस्ट केस है हमारे पास एट द रेट टेस्ट, तो इसका आउटपुट ईजिली आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी। देखिए यहाँ पे अगर हम कंसोल में जाएंगे तो user is able to log in, पहले आया यूज़र इज गेटिंग रजिस्टर्ड, पहले ये हुआ, ठीक है, फिर आया user is able to log in, हमारा टेस्ट केस का आउटपुट आया, फिर आया हमारा AfterMethod का output, user is able to log out, ये आ गया। अब आप समझेंगे इस तीन, इसमें कौन सी बड़ी बात है, ये तो आना ही था। चलिए, और ये टेस्ट केस पास हो गया क्योंकि एक टेस्ट केस है, टेस्ट केस का नाम क्या है, यूज़र लॉगिन, तो यूज़र लॉगिन पास हो गया, तो ये तो समझ में आ गया। बात इन, ये बहुत ज़्यादा मायने इसीलिए रखता है क्योंकि इसमें जब हम लोग और एक टेस्ट केस यूज़ कर लेंगे, जैसे कि public void user let's say money control, ठीक है, ये तो लॉगिन के अंदर होम पेज पे या फिर होगा syso user is able to मतलब transfer funds to another account, ठीक है। तो अभी आप एक चीज़ नोटिस करेंगे, पहले में क्या सिर्फ एक टेस्ट केस था और एक BeforeMethod था और एक AfterMethod था, अभी क्या हुआ, दो टेस्ट केसेस बन गए हैं। तो अभी आप क्या बोलोगे, पहले ये रन, पहले ये रन होगा, फिर ये होगा, फिर ये होगा, फिर ये होगा। जी नहीं, ऐसे नहीं होगा, इसका आउटपुट थोड़ा अलग आएगा, वही मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। देखिए इसका आउटपुट, देखिए इसका आउटपुट कुछ इस तरह से आया, user is getting user is getting registered, user is able to log in, user is able to log out, फिर दोबारा फिर से user is getting registered, user is able to transfer funds to another account, user is able to log out. तो यहाँ पर दो टेस्ट केसेस से पास हो गया। क्या डिफरेंस है BeforeMethod और AfterMethod और बाकी सारे एनोटेशंस के साथ? इसका मतलब ये है कि जितने भी टेस्ट केसेस होंगे ना, ये वो दैट पर्टिकुलर टेस्ट केस और ये, ये एक कॉम्बो में रन करेंगे। तो at the rate BeforeMethod, मैं इसको लिख रहा हूं, at the rate BeforeMethod और At the rate test, okay, and at the rate AfterMethod, this this is a combination. जितने भी टेस्ट केसेस होंगे ना, मान लो यहाँ पे दस टेस्ट केसेस हैं, तो ये हमेशा तीन के कॉम्बो में रन करेंगे। पहले ये, फिर वो पर्टिकुलर टेस्ट केस, फिर AfterMethod, ठीक है, फिर दूसरा टेस्ट केस के लिए फिर से ये आएगा, फिर एट द रेट टेस्ट आएगा, फिर AfterMethod आएगा। तो जितने टेस्ट केसेस होंगे ना उतने कॉम्बिनेशंस होंगे। देखिए ये कॉम्बिनेशन है किस आ, आ, ये कॉम्बिनेशन है यूजर लॉगिन टेस्ट केस के लिए, फिर ये फिर से वही कॉम्बिनेशन है ये वाले टेस्ट केस के लिए। तो जितने भी कॉम्बिनेशंस होंगे ना उतने ही ये एक ट्रिपल कॉम्बो बनाता जाएगा। इस हिसाब से BeforeMethod AfterMethod execution होता है, इसीलिए मार्केट में बहुत one of the most important annotations है। अच्छा, अभी आप बोलोगे कि क्या बिना BeforeMethod और बिना AfterMethod के एग्जीक्यूशन हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है। आप AfterMethod हटा दो, कोई दिक्कत नहीं। अभी भी दो टेस्ट केस है और सिर्फ BeforeMethod है, AfterMethod हटा दिया, ठीक है। चलो यहां से भी इंपोर्ट भी हटा देता हूं, ठीक है। अभी इसको रन करके देखते हैं output, run as TestNG test. देखिए रन हुआ और क्या आया हमारा बिफोर, BeforeMethod में क्या है, यूजर इज गेटिंग रजिस्टर्ड, तो यूजर इज गेटिंग रजिस्टर्ड, फिर ये वाला रन हुआ, user is able to log in, ठीक है। फिर से सेकंड टेस्ट केस के लिए फिर से यूजर इज गेटिंग रजिस्टर्ड और फिर सेकंड टेस्ट केस का आउटपुट आया, ठीक है। तो अभी आप बोलेंगे चलो BeforeMethod हटा देते हैं, ठीक है, BeforeMethod हटा देते हैं, AfterMethod को रखते हैं, तो फिर क्या होगा? तो फिर ऐसे होगा जैसे सीक्वेंस फॉलो होता है वैसे ही होगा। देखिए पहले टेस्ट केस रन होगा, टेस्ट केस क्या है, log in, user is able to log in, फिर AfterMethod में user is able to log out. फिर दूसरा टेस्ट केस का क्या आउटपुट है, user is able to transfer funds, फिर user is able to log out. तो जो सीक्वेंस है पहले ये रन होता है, फिर टेस्ट केस रन होता है, फिर ये कॉम, फिर ये AfterMethod रन होता है। तो ये कॉम्बिनेशन ऑफ थ्री लगे रहते हैं। तो अगर आप ये हटा दो तो ये कॉम्बिनेशन होगा, फिर अगर आप ये हटा दो तो ये कॉम्बिनेशन होगा, लेकिन प्रेसिडेंस कभी वायलेट नहीं करेगी। BeforeMethod पहले आएगा, एट द रेट टेस्ट बाद में आएगा, फिर at the rate AfterMethod आएगा। अगर आप उस हिसाब से कोई भी पर्टिकुलर चीज़ को हटा रहे हो तो उस हिसाब से आउटपुट भी वैसे ही आएगा जैसे नॉर्मल सीक्वेंस में आता है, ठीक है। तो मैं वापस इसको बुला रहा हूं, ठीक है। अच्छा, अभी और एक सवाल लोगों ने किया था, मैं BeforeMethod और AfterMethod हटा दूं तो खाली टेस्ट के तौर पे काम चलेगा? बिल्कुल चलेगा, क्यों नहीं चलेगा, बिल्कुल चलेगा। देखिए ये दोनों अपने हीरो हैं भाई, टेस्ट केस नहीं है तो काम नहीं चलेगा। BeforeMethod AfterMethod बिना टेस्ट केस के बेकार हैं। मेन तो टेस्ट केस ही है अपने, अगर यही नहीं है तो BeforeMethod और AfterMethod का कोई वजूद ही नहीं है। ना ही before class after class, before test after test, before suite after suite, उनका कोई वजूद ही नहीं है। BeforeMethod और AfterMethod ऐसे दो मेथड्स हैं जो कि कॉम्बिनेशन में रन करते हैं। अगर यहाँ पे हम बिफोर टेस्ट और आफ्टर टेस्ट लिख लेंगे तो वो रन नहीं करेंगे, वो अपने हिसाब से रन करेंगे, लेकिन वो कॉम्बिनेशन में रन नहीं करेंगे। वो पहले बिफोर टेस्ट रन करेगा, फिर at the rate test run करेगा, फिर दूसरा at the rate test run करेगा, फिर आफ्टर टेस्ट रन करेगा। लेकिन जहां आपने BeforeMethod AfterMethod बना दिया और जितने भी टेस्ट केसेस हैं, मान लो दस टेस्ट केस हैं, तो तीन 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 के कॉम्बो में रन करेंगे दस बार। ठीक है, BeforeMethod at the rate test one AfterMethod, फिर BeforeMethod at the rate test two AfterMethod, ऐसे ही रन करेगा। तो यही खासियत है BeforeMethod AfterMethod की। और बिना BeforeMethod, बिना AfterMethod या बिफोर, बिना किसी भी दूसरे एनोटेशंस के through, only at the rate test में भी आपका कोड रन करेगा, आपको आउटपुट मिलेगा। लेकिन हम लोग नहीं करते, हम ये लोग हम ये सब बनाते हैं ताकि हमारा प्रोग्राम स्ट्रक्चर्ड हो। हम लोग जब फ्रेमवर्क डिजाइनिंग करते हैं तो इन चीज़ों का ध्यान रखते हैं। तो बस यही छोटी सी टॉपिक थी जो मुझे बताना ज़रूरी था। और आप चाहें तो, मैंने तो सिर्फ दो टेस्ट केस बनाए, आप एक काम करो दस टेस्ट केस बनाओ और दस टेस्ट केस में देखो तीन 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 के दस जितने भी टेस्ट केसेस हैं उतने तीन के कॉम्बिनेशन होंगे। अगर आप ये हटा दोगे उतने दो के कॉम्बिनेशन होंगे, अगर आप AfterMethod हटा दोगे तो उतने BeforeMethod और टेस्ट के कॉम्बिनेशन होंगे। सिंपल सी बात है यार, पहले BeforeMethod एग्जीक्यूट होता है, फिर आ, फिर at the rate test execute होता है, फिर AfterMethod एग्जीक्यूट होता है। तो आपके ऊपर है आप कैसे अपने particular TestNG class file को एग्जीक्यूट कराना चाहते हैं using these three methods. I hope कि आपको ये सेशन पसंद आया होगा। अगर मेरा ये सेशन पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much. Sarthak here signing off.